ये दो शब्द अपने साथ भी जीवन में घटाने का प्रयास करिएगा। जब मन ऊंचा होता है तभी भाग्य ऊंचा होता है, नहीं तो पूरी जिंदगी ठंडी में दो दो सौ ग्राम गुड़ बेचते बेचते निकल जाती है। गुड़ बेचने वालों के साथ ठंडी में बड़ी दिक्कत होती है कि किसी ने एक पाव गुड़ मांगा, भरी ठंडी में एक पाव गुड़ दिया, फिर एक बार हाथ धोना पड़ता है, फिर ठंडा लगता है, फिर हाथ धोना पड़ता है, फिर ठंडा लगता है, फिर हाथ धोना पड़ता है, फिर ठंडा लगता है। वो ना चाहते हुए भी धन के लोभ के चक्कर में, दो पांच पैसे बचाने के चक्कर में बार बार उठता है, बार बार हाथ धोता है। कभी किसी किराने वाले की दुकान में जाकर के देखिएगा, समझ में आएगी आपको हमारी बात कि ऐसा होता है कि नहीं होता है। आचार्य श्री जी कहते हैं मन ऊंचा करो, मन ऊंचा तो भाग्य ऊंचा। मन ऊंचा कैसे किया जाता है महाराज? ये बात आचार्य भगवंत कहते हैं कि जिन्होंने यथार्थ को देखा है उनकी नजरों से यथार्थ को देखने का प्रयास करो। अभी हम अपनी नजरों से यथार्थ देखते हैं और जो दिखता है वो सत्य होता है, ये कोई जरूरी नहीं होता। दुनिया में प्रत्यक्ष दिखने वाली हर वस्तु वैसी ही है, ऐसा होता नहीं बंधुओं। देखने के बावजूद कई बार आंखों के सामने से झूठ होकर के निकल जाता है। आचार्य श्री जी कहते हैं मन ऊंचा करो, मन ऊंचा तो भाग्य ऊंचा। अब मन ऊंचा कैसे बनाया जाता है, तो आचार्य कहते हैं कि जिन्होंने यथार्थ देखा है उनकी नजरों से यथार्थ देखने का प्रयास करो। जिन्होंने यथार्थ को देखने के लिए अपना जीवन खपाया। एक दिन का उपवास करते हैं ना तो चेहरा मुरझा जाता है, पूरे चेहरे का पानी उतर जाता है, होता है कि नहीं? किसी साधक ने उस यथार्थ को पकड़ने के लिए तेरह महीने आठ दिन तक लगातार उपवास किया, किसी ने छह महीने तक, किसी ने एक साल तक। बाहुबली भगवान एक वर्ष तक निराहार खड़े रहे, तब जाकर के अंतर्चक्षु से उनको जीवन का कुछ यथार्थ मिला। शरीर से खड़े थे लेकिन अंदर से मुस्कुराहट कम थी। एक साल लगा, चेहरे का पानी मुरझाया नहीं। उनकी दृष्टि से यथार्थ को देखने का प्रयास करो, वो यथार्थ में क्या कहते हैं, कैसे वो <clears throat> अपनी उस सत्य दृष्टि से दुनिया को लाभान्वित करना चाहते हैं।
आज की साइंस ने और आज के मेडिकल डिपार्टमेंट ने हमारे दिमाग की, ब्रेन की सेटिंग पूरी की पूरी बिगाड़ दी है। मोबाइल चलाते हैं ना, मोबाइल चलाते चलाते कई बार उसको रिबूट करना पड़ता है। ऐसे लाइफ को भी कई बार रिबूट करना पड़ता है। जैसे मोबाइल चलाते चलाते बार बार आपको उसको नया वर्जन चाहिए पड़ता है, ऐसे इंसान को भी अपना नया वर्जन पैदा करना पड़ता है। नया साल आने वाला है दो तीन दिन के बाद, अपना 2024 में एक नया वर्जन पैदा करिए जिसकी जरूरत है पूरे विश्व को। अपने आप की लाइफ को थोड़ा रिबूट करिए, अपने आप को दोबारा एक बार चार्जिंग स्टेशन पे लगाइए, उद्बोधनों से अपने जीवन की धारा को बदलिए और सबसे पहले चिंतन करिए। हम सुबह छह बजे से लेकर के रात को दस बजे तक खाते हैं, उसके बाद भी शरीर को संभाल नहीं पाते हैं। जिन सिद्ध परमेष्ठियों ने, जिन तीर्थंकरों ने महीनों बरसों उपवास करने के बाद कैवल्य की प्राप्ति की होगी और उनने अपने ज्ञान में कोई शब्द, कोई बात ढूंढी होगी, फिर उन्होंने देशना दी होगी, उस देशना को हमारे पुण्य से हमारे हाथ तक आ गई। हाथ में है वो देशना, लेकिन हाथ में होने के बावजूद वो देशना मंदिरों में, पुस्तकों में बंद पड़ी है। हम कभी स्वाध्याय करना पसंद नहीं करते। मन ऊंचा कैसे होगा? मन ऊंचा नहीं होगा तो भाग्य ऊंचा कैसे होगा? उनका देखा हुआ यथार्थ हमारी आंखों में दिखाई नहीं देता, हमको दिखाई देता है हमारी देखी हुई चीजें। आचार्य भगवंत कहते हैं जैन कुल में आ गया है, लाभ का अवसर मिलेगा लेकिन लाभ नहीं उठाएगा। अरे महाराज, हमने तो सुना था कि लाभ का अवसर मिलने पर लाभ उठाया जाता है, लेकिन <clears throat> आचार्य भगवंत कहते हैं कि लाभ का अवसर मिलने पर भी वो लाभ नहीं उठाता, तब जाकर के उसके जीवन में सुख और सौंदर्य बढ़ता है। आचार्य महाराज कहते हैं अवसर का लाभ मिलने के बावजूद, लाभ का अवसर मिलने के बावजूद लाभ नहीं उठाएंगे, तब जाकर के भाग्य ऊंचा बनेगा।